जियां हेलो नमस्कार स्वागतिक वर्फे से आप सभी का आपके ही अपने मौसम समाचार के इस वीडियो में जियां यहाँ आप जानेंगे आप अपने सहर अपने गाउं अपने कस्बे की मौसम की ताजा जानकारी अगर आप हर्याणा के किसी वी जिले से इस वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो पर एक प्याला सा लाइक करें ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को सेर जरूर करें अगर आप हर्याणा से जुड़ी मौसम की ताजा रिपोर्ट पाना चाहते तो प्लीज प्रियार नीज को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दें ताकि लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिले जियां क्या है मौसम का ताजा हल हर्याणा से जियां हम लिए चलते हैं आपको इस वीडियो में हर्याणा के छे जिले रेड लड़ पर भारी बारिस और बिजली गिरने की संभावना जियां दोस्तो रिड एलर्ट वाले जिलों के अलावा अरेंज इलर्द वाले जिलों में यमनानगर कूर छेत्र, कैतल, करनाल, मेहंदरगण, मेवात, पलवल, फरीदावात, पानीपत, इसार, जीन, भिवानी शामिल हैं इन में से कुछ जिलों में कल के बाद बारिज की भारी संभावना कम रह जाएगी जियां दोस्तों इस वत की बड़ी कबर हम आपको बता दें हर्याडा में भारी बारिज की चैतावनी आज भी जारी है प्रदेश के च्छे जिलों में भारत मौसम विभाग ने रेड अलर्ट जारी किया है यह जिले हैं सोनीपत, रोहतक, गुरुगराम, जजजर, रेवाडी, चर्की दादरी है यहां अधिक से अधिक बारिज होने की स संभावना है जिसमें सोनीपत में दो एक दिन पहले ही प्रदेश की सरवादिक बारिज दर्ज की गई हैं वहीं अरेंज अलर्ट वाले जिलों में यमनानगर, कुर्षेत्र, कैथल, करनाल, महंदरगर, मेवाद, पलवल, फरिदावाद, पानीपत, हिसार, जीन, भिवानी स हिसार में दिन का ताब मान 8 डिग्री सेल्सियस कम हो गया है, हलाकि अभी तक हिसार में भारी बारिज नहीं हुई है, महेज बूदा बांदी हुई है, लोग बेसबरी से इंतिजार कर रहे हैं, 21 जुलाई तक बारिज के आसार हैं, मगर आगे भी मानसोन सक्री होता रहेगा ये हैं येलो एलाड वारिज सहर, येलो इलाड वारिज सहरों में फतेहावाद, सिरसा, अंबाला, पंच्कुला सामिल है, यहां अवसतन बारिज कम हो ही है, मानसोन, सरवादिक उत्त्री और दच्छणी पहर्याणा में सक्री हुआ है, मगर हिसार और सिरसा और रेड एलर्ड अतितीवर वारिस आंधी और तूफान आने की संभावना को दरसाता है वहीं अरेंज एलर्ड अधिक से बहुत वारिस आंधी वा गरत चमक के साथ तूफान की संभावना को दरसाता है इसे प्रकार एलो एलर्ड अधिक वारिस की संभावना को दरसाता है